सिर्फ खंजर ही नहीं, आंखों में पानी चाहिए, शर्म की आगाज़ है, इसलिए तैयारी चाहिए। जुड़े रहिए हमारे Gyapan Academy के इस प्लेटफॉर्म के साथ, क्योंकि आपकी भी अपनी तैयारी टॉप ऑफ the best होनी चाहिए। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। और आज का ये जो वीडियो है urdu grammar का वन शॉट वीडियो है। जी हाँ, अब आप लोगों को urdu grammar को पढ़ने के लिए टुकड़े टुकड़े वीडियोस को देखने की ज़रूरत नहीं है, जो आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते थे। urdu grammar का पार्ट वन देखिए, फिर पार्ट टू ढूंढते थे, थ्री ढूंढते थे, पार्ट फोर ढूंढते ढूंढते आप लोग मतलब परेशान हो जाते थे। कभी-कभी आप लोगों को मिलता नहीं था, जो आप लोगों को ढूंढने में दिक्कत होती थी, उन सभी दिक्कत और परेशानियों को मैं दूर कर दी हूँ। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को urdu grammar का ऑल टॉपिक कंप्लीट कराने वाली हूँ। जी हाँ, ऑल टॉपिक हम लोग कवर करेंगे जो कि आप लोगों के एग्जाम में हर साल पूछे जाते हैं। ये मैं urdu grammar के टॉपिक को स्पेशली टेंथ और ट्वेल्थ क्लास वाले स्टूडेंट को ध्यान में रखते हुए तैयार की हूँ, जो कि urdu grammar तो लगभग हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है। तो भले ही ये मैं टेंथ और ट्वेल्थ क्लास वाले स्टूडेंट को ध्यान में रखते हुए तैयार की हूँ, लेकिन ये लगभग हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है। चाहे आप सीटेट की तैयारी कर रहे हैं या फिर डीएलएड की तैयारी कर रहे हैं, ये टॉपिक आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और जैसा कि मैं आप लोगों को बता ही दी कि urdu grammar के सभी टॉपिक को क्लियर कर रहे हैं आज के इस वीडियो में, तो थोड़ा सा ये वीडियो लंबा हो जाएगा, बट कोई दिक्कत नहीं है। आप लोगों को बरकरार रहना है, बिना स्किप किए लगातार देखते रहना है और समझते चलना है, क्योंकि एक परसेंट भी डाउट नहीं बचेगा आप लोगों के माइंड में। मतलब सभी डाउट से आउट वाला सीरीज़ है ये। urdu grammar का जितना भी डाउट आप लोगों के माइंड में रहता है ना, सारा डाउट आज के इस वीडियो में हंड्रेड परसेंट आउट हो जाने वाला है, सारा कंफ्यूजन हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाने वाला है। यानी कि urdu grammar का ये एक वीडियो आप लोगों के लिए अमृत के समान है, अमृत, जी हाँ, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है नेक्टर। ये एक वीडियो को देख लेने के बाद urdu grammar के लिए अब आप लोगों को कहीं भागने, कहीं दौड़ने या फिर कहीं भी चिल्लाने की ज़रूरत नहीं है। एक वीडियो देख लीजिए, सारा कंफ्यूजन हंड्रेड परसेंट क्लियर। और हो सकेगा तो जिस दिन आप लोगों का एग्ज़ाम है ना, उसके एक दिन पहले, उर्दू का जिस दिन आप लोगों का एग्ज़ाम है उसके एक दिन पहले भी रात को वीडियो देखकर ज़रूर जाइएगा, या फिर अगर आप लोग का जिस दिन एग्ज़ाम है उसके एक घंटा पहले भी देखकर जाइएगा। हंड्रेड परसेंट इसी टॉपिक में से आप लोग के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछेगा और कहीं से भी नहीं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसीलिए अंत तक वीडियो को बिना स्किप किए आप लोगों को देखना है और हर एक पॉइंट को एकदम अच्छे से आप लोगों को समझना भी है। स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को याद दिला दूं कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटे को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। और अगर आप लोग पहले से ही सब्सक्राइब करके रखे हुए हैं तो आप लोग वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। लाइक एक ही बार कीजिएगा, कि दो बार करेंगे तो डिसलाइक हो जाएगा, यानी कि अनलाइक हो जाएगा। तो लाइक एक बार करें और शेयर जितना ज़्यादा हो सके, जितना मन करे उतना ज़्यादा शेयर करें। So without any delay let's go to start. सबसे पहले आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि अगर मैं लिखना स्टार्ट करूँगी आप लोग को समझा समझा कर तो फिर रफ टाइप का दिखेगा और फिर अच्छा नहीं लगेगा। तो यहाँ तक I think आप लोग स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे, फिर से दे दे रही हूँ टाइम, ले लीजिए अच्छे से। तो सबसे पहला टॉपिक जो हम लोग को पढ़ना है वो है fail फ़ाइल और मफूल, ये तीनों क्या होता है सबसे पहले यहाँ पर समझिए। आप लोग इंग्लिश में पढ़े होंगे कैसे सेंटेंस बनाया जाता है, subject plus verb plus object, पढ़े होंगे ना। ये जैसे कि मैं लिख दी हूँ एस से सब्जेक्ट वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट, ये सेंटेंस होता है, बनाने का तरीका है। तो सब्जेक्ट किसे कहते हैं आप लोग जानते हैं इंग्लिश में, सब्जेक्ट काम करने वाले इंसान को कहते हैं, जो काम करता है उसको क्या कहते हैं, सब्जेक्ट। और उसी को उर्दू में कहा जाता है फ़ाइल, यानी कि काम करने वाले इंसान को ही, जो काम करता है उसको क्या कहते हैं, फ़ाइल, और इंग्लिश में सब्जेक्ट। जैसे कि आ, मैं अभी पढ़ा रही हूँ तो पढ़ाने का काम कौन कर रहा है, मैं कर रही हूँ, तो मैं हो जाऊँगी क्या, फ़ाइल यानी कि सब्जेक्ट, जो कि काम कर रही हूँ। मैं अभी पढ़ाने का काम कर रही हूँ तो मैं क्या हो जाऊँगी, फ़ाइल, यानी कि जो काम करता है उसको कहते हैं फ़ाइल। आपको कोई आकर पीट दिया तो पीटा कौन आपको, कोई दूसरा, तो जो भी आपको पीटेगा वो क्या कहलाएगा, फ़ाइल कहलाएगा। ठीक है, तो I think आप लोगों को समझ में आ गया कि फ़ाइल किसे कहते हैं, सब्जेक्ट, काम करने वाले इंसान को। अब आगे बढ़ते हैं फेल। यहाँ से भले ये छोटा आप लोगों को टॉपिक लग रहा होगा, लेकिन यहाँ से भी आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कैसे, चलिए मैं बता भी देती हूँ। एक कोई सेंटेंस उठा लेते हैं, जैसे कि साइमा आम खा रही है, साइमा बहुत अच्छा नाम है, साइमा आम खा रही है, तो इसमें साइमा क्या है, और ऑप्शन में दिया रहता है फ़ाइल, फेल, मफूल। तो साइमा आम खा रही है में साइमा क्या है, साइमा खाने का काम कर रही है, यानी कि साइमा काम कर रही है, साइमा क्या हो जाएगी, फाइल। तो ऑप्शन में अगर आप लोग को फाइल दिखाई देगा ना तो फाइल टिक करना है। तो इस तरह आप लोग के बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है और हर साल पूछना ही पूछना है, तो इसीलिए मैं इंपॉर्टेंट समझते हुए ये टॉपिक पढ़ा रही हूँ, और इनफैक्ट सभी टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो फाइल समझ में आ गया। फेल किसे कहते हैं, यानी कि इंग्लिश में कहा जाता है वर्ब। वर्ब यानी कि क्रिया, काम को ही वर्ब कहते हैं, जो काम होता है ना उसी को कहते हैं वर्ब। जैसे कि अभी मैं पढ़ाने का काम कर रही हूँ तो काम करने वाले इंसान तो मैं हूँ, तो मैं हो गई फाइल, लेकिन कौन सा काम मैं कर रही हूँ, पढ़ाने का काम कर रही हूँ ना, तो पढ़ाना हो गया फेल यानी कि वर्ब। फेल का मतलब क्या, काम, क्रिया। आपने किसी को थप्पड़ मारा तो आप हो जाएंगे फाइल, मारना क्या कहलाया जाएगा, थप्पड़ मारना क्या कहलाएगा, फेल कहलाएगा। फेल यानी कि वर्ब यानी कि क्रिया। ठीक है, ये सिंपल सा है। और उसके बाद से लास्ट में आता है मफऊल यानी कि ऑब्जेक्ट, जिस पर काम का असर पड़े। जैसे कि साइमा आम खा रही है, तो इस सेंटेंस में साइमा तो हो गई फाइल जो कि काम कर रही है, कौन सा काम कर रही है, खाने का काम कर रही है, तो खा, खाना हो गया फेल यानी कि वर्ब क्रिया काम, और खा रही है तो खाने का असर किस पर पड़ रहा है, आम पर पड़ रहा है, यानी कि साइमा आम खा रही है तो खाने का असर आम पर पड़ रहा है, तो आम हो गया आप लोगों का मफूल यानी कि ऑब्जेक्ट। महमूद क्रिकेट खेल रहा है तो महमूद हो गया फाइल, खेलना हो गया फेल, और क्या खेल रहा है तो क्रिकेट खेल रहा है, तो क्रिकेट हो गया आप लोगों का मफूल यानी कि ऑब्जेक्ट। तो इस तरह आप लोगों के बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। कोई इसी तरह कोई सेंटेंस उठा लेगा, जैसे कि एक और एग्जांपल ले लेती हूँ, महमूद पटना जाएगा, तो बताइए इसमें फेल कौन है, तो महमूद पटना जाएगा में फेल कौन है? जाना फेल है, क्योंकि जाना क्या है, काम है, तो ऑप्शन में दिया रहेगा फेल, तो फेल टिक करना है। तो इसी तरह कोई भी एक सेंटेंस उठा लेगा और पूछेगा, या तो फेल पूछ सकता है, नहीं तो फाइल पूछेगा, नहीं तो मफूल पूछेगा, ये तीनों में से कोई पूछेगा। तो I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक है ज़माना। ज़माना जिसको हिंदी में कहा जाता है काल और इंग्लिश में कहा जाता है टेंस। पढ़े होंगे, समय को ही क्या कहते हैं, काल। ज़माना उर्दू में बोलिए या फिर इंग्लिश में कहिए टेंस। जिस तरह काल के तीन प्रकार होते हैं, काल के कितने प्रकार? तीन प्रकार, भूतकाल, भविष्यकाल और वर्तमान काल। उसी तरह इंग्लिश में भी आप लोग पढ़े होंगे टेंस के तीन type, present, past and future. उसी को तो उर्दू में कहा जाता है ज़माना, यानी कि काल, समय। जिस तरह हिंदी में काल के तीन प्रकार, इंग्लिश में काल के तीन टाइप, उसी तरह उर्दू में ज़माना की तीन किस्में यानी कि तीन प्रकार, तीन टाइप्स। एक है माजी, एक है हाल और एक है मुस्तकबिल। माजी जिसको इंग्लिश में कहा जाता है पास्ट टेंस और हिंदी में भूतकाल, यानी कि वैसा ज़माना, वैसा समय जो बीत चुका हो, उसे कहते हैं ज़माना माजी, यानी कि पास्ट टेंस और हिंदी में भूतकाल। अब है हाल। हाल यानी कि जो समय अभी चल रहा है, हाल में जो अभी जो कुछ भी हो रहा है, जो समय अभी चल रहा है, जो ज़माना अभी चल रहा है, इसको क्या कहते हैं, हाल। और इंग्लिश में कहा जाता है प्रेजेंट टेंस और हिंदी में कहते हैं वर्तमान काल। अभी मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ, अभी ये समय चल रहा है ना, तो अभी के ज़मानों को, अभी के ज़माने को क्या बोलेंगे, अभी जो चल रहा है अभी के ज़माने को कहेंगे ज़माना हाल, यानी कि प्रेजेंट टेंस और हिंदी में वर्तमान काल। आगे बढ़ते हैं मुस्तकबिल। मुस्तकबिल जो समय आने वाला है उसको कहते हैं हम लोग मुस्तकबिल, यानी कि फ्यूचर टेंस इंग्लिश में और हिंदी में भविष्य काल। जो ज़माना आएगा, जो समय आएगा, उसको कहेंगे हम लोग ज़माना मुस्तकबिल। तो ये तीन ज़माना होता है, यानी कि तीन टेंस होता है उर्दू में भी, माजी, हाल, मुस्तकबिल। माजी मतलब बीता हुआ ज़माना, बीता हुआ समय, हाल मतलब जो अभी चल रहा है प्रेजेंट का समय, ठीक है, और मुस्तकबिल जो ज़माना यानी कि जो समय आने वाला है उसको कहते हैं मुस्तकबिल। अब इसी हिसाब से, ज़माना के हिसाब से ही फ़ेल को तीन भागों में बांटा गया है, काम को तीन भागों में बांटा गया है। एक होता है फ़ेल माजी, यानी कि वैसा काम जो गुजरे हुए ज़माने में, बीते हुए वक्त में हो चुका है, उसे उसे कहते हैं हम लोग फ़ेल माजी। जैसे कि मैं पढ़ा रही थी, यानी कि जो पढ़ाने का काम था वो मैं कर रही थी, बीते हुए समय में कर रही थी, यानी कि वो काम हो चुका है, बीते हुए गुजरे हुए समय में हो चुका है। तो उस तरह के काम को क्या कहेंगे, फ़ेल माजी, यानी कि जो काम बीते हुए समय में हो चुका है उसे कहते हैं फ़ेल माजी। और एक होता है फ़ेल हाल, यानी कि वैसा काम जो अभी चल रहा है प्रेजेंट में, अभी मैं आप लोग को पढ़ा रही हूँ, ये काम अभी चल रहा है, तो इसको क्या कहेंगे, फ़ेल हाल। और एक होता है फ़ेल मुस्तकबिल, यानी कि जो काम आने वाले समय में किया जाएगा, जैसे कि मैं पटना जाऊंगी या फिर मैं पढ़ाऊंगी, मैं कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाऊंगी ये मैं नहीं जानती, लेकिन मैं पढ़ाऊंगी, तो मैं पढ़ाऊंगी, इससे पता क्या चल रहा है कि आने वाले समय में ये काम करूँगी, तो ये जो काम मैं करूँगी उसको क्या बोलेंगे, फ़ेल मुस्तकबिल, यानी कि वैसा काम जो आने वाले समय में किया जाए। ठीक है, तो याद रखना ज़रूरी है। ज़माना के तीन प्रकार, माजी, हाल, मुस्तकबिल, यानी कि पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर। इसी हिसाब से फ़ेल यानी कि क्रिया को भी तीन भागों में बांटा गया है। वैसा काम जो गुजरे हुए समय गुजरे, गुजरे हुए ज़माने में किया जा चुका हो उसे कहते हैं फ़ेल माजी। वैसा काम जो अभी चल रहा है हाल में, प्रेजेंट में, उसे कहते हैं फ़ेल हाल। और वैसा काम जो मुस्तकबिल में यानी कि भविष्य में किया जाएगा, आने वाले समय में किया जाएगा, उसे कहते हैं फ़ेल मुस्तकबिल। तो ये याद रखना ज़रूरी है। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछता है कि मैं दिल्ली जाऊँगी, ज़माना बताइए, यानी कि टेंस बताइए, कौन सा टेंस है। मैं दिल्ली जाऊंगी कौन सा टेंस है, और ऑप्शन में दिया रहेगा माजी, ज़माना माजी, बी में दिया रहेगा ज़माना हाल, सी में दिया रहेगा ज़माना मुस्तकबिल और डी में रहेगा इनमें से कोई नहीं। तो ये तो फ्यूचर टेंस है ना, यानी कि फ्यूचर की बात की जा रही है कि मैं दिल्ली जाऊंगी, अभी गई नहीं हूँ, यानी कि मुस्तकबिल की बात की जा रही है। तो ये ज़माना मुस्तकबिल है, तो ऑप्शन में दिया रहेगा ज़माना मुस्तकबिल, तो उसको टिक कर देना है, जिस भी ऑप्शन में दिया रहे उसको टिक करके आ जाना है। तो इस तरह आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। आगे बढ़ते हैं, देखिए समझ में आ रहा है, चीज़ें समझ में आ रही है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए कि हाँ समझ में आ रही है, तब हमें एक तरह से मोटिवेशन भी मिलता है और एक तरह से सुकून भी मिलता है कि हाँ आप लोगों को समझ में आ रहा है। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आगे बढ़ते हैं, इस्म। इस्म तो बहुत ही ज़्यादा आसान है, एकदम हलवा। इस्म जिसको इंग्लिश में कहा जाता है नाउन, क्या कहते हैं नाउन, और हिंदी में कहते हैं संज्ञा। पढ़े होंगे ना आप लोग बचपन में, याद भी किए होंगे। Noun is the name of person, place और थिंग। संज्ञा किसी भी व्यक्ति, स्थान या फिर जानवर के नाम को कहते हैं, या फिर किसी भी चीज़ के नाम को क्या कहते हैं, संज्ञा कहते हैं। वही बात लेकर आ जाइए आप लोग उर्दू में। उर्दू में नाउन या फिर संज्ञा को क्या कहते हैं, इस्म कहते हैं। यानी किसी भी शख्स, जगह या चीज़ के नाम को इस्म कहिए। मतलब जो भी इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं जिसका कुछ ना कुछ नाम है उसको क्या बोलेंगे, इस्म कहेंगे। मेरा नाम है तो मेरा नाम क्या हो जाएगा, इस्म हो जाएगा। इस चैनल का कोई ना कोई नाम है तो वो Gyapan Academy नाम है ना, तो Gyapan Academy क्या हो जाएगा, इस्म कहलाएगा। मतलब ये मार्कर है, इसका क्या नाम है, मार्कर, तो मार्कर भी क्या कहलाएगा, इस्म कहलाएगा। मतलब जितनी भी चीज़ें इस दुनिया में है उसका कुछ ना कुछ तो नाम होगा ना, उसी नाम को कहते हैं हम लोग इस्म, यानी कि नाउन। इस्म का मतलब समझिए नाम, अब किसी भी चीज़ का नाम क्यों ना हो। अब देखिए इस्म की इस्तेमाल के लिहाज से दो किस्में होती है, दो टाइप होता है इस्म का। जिस तरह हम लोग नाम को यूज़ करते हैं ना, उस हिसाब से इस्म की कितनी टाइप, कितना प्रकार, तो दो प्रकार। एक है इस्म मारफा और एक है इस्म नकरा। इस्म मारफा जिसको इंग्लिश में कहा जाता है प्रॉपर नाउन और हिंदी में कहा जाता है व्यक्तिवाचक संज्ञा। समझिए इस्म मारफा किसे कहते हैं। इस्म का मतलब नाम और मारफा यानी कि प्रॉपर, यानी कि किसी भी खास नाम को हम लोग कहते हैं इस्म मारफा। और इस्म नकरा किसी भी आम नाम को कहते हैं हम लोग इस्म नकरा, कॉमन नाउन यानी कि कॉमन नाम। इस्म नकरा को इंग्लिश में क्या कहते हैं, कॉमन नाउन, और हिंदी में जातिवाचक संज्ञा, मतलब जिससे पूरी जाति का बोध हो, जिस नाम से पूरी जाति का बोध हो उसे कहते हैं इस्म नकरा। जैसे कि मैं यूट्यूब चैनल पर पढ़ाती हूँ तो यूट्यूब चैनल में सभी यूट्यूब चैनल आ जाएंगे, यूट्यूब चैनल की पूरी जाति आ जाएगी। तो यूट्यूब चैनल एक साधारण नाम है, कॉमन नाम है, तो यूट्यूब चैनल को आप लोग बोल देंगे इस्म नकरा। लेकिन अगर मैं ये बोलूँ कि मैं Gyapan Academy नाम के यूट्यूब चैनल पर पढ़ाती हूँ, तो अब ये यूट्यूब चैनल में एक खास नाम ले ली Gyapan Academy, मैं Gyapan Academy नाम के यूट्यूब चैनल पर पढ़ाती हूँ, तो Gyapan Academy एक खास नाम हो गया, एक स्पेशल नाम हो गया। तो इस खास नाम को क्या बोलेंगे, इस्म मारफा। आप लोग बहुत सारे टीचर से पढ़ाई करते होंगे, तो अगर आप लोग सिर्फ ये बोले कि मैं शिक्षक यानी कि टीचर से पढ़ता हूँ, तो टीचर तो हो जाएगा, शिक्षक जिसको उर्दू में कहा जाता है उस्ताद या फिर असातिज़ा, तो उस्ताद हो गया इस्म नकरा, कॉमन नाउन, मतलब टीचर में कोई भी टीचर आ सकता है, तो टीचर की पूरी जाति आ रही है, कोई भी टीचर हो सकता है, तो टीचर हो गया आप लोगों का इस्म नकरा। लेकिन अगर आप लोग किसी ख़ास अपने स्पेशल अपने फेवरेट टीचर का नाम रख लिए कि मैं ये वाले टीचर से पढ़ती हूँ या फिर पढ़ता हूँ, तो उस टीचर का नाम क्या कहलाएगा, इस्म मारफा कहलाएगा, प्रॉपर नाउन कहलाएगा। तो ये I think आप लोग को समझ में आ गया होगा कि इस्म मारफा और इस्म नकरा में क्या अंतर है। इस्म मारफा मतलब खास नाम और इस्म नकरा मतलब साधारण नाम जिससे पूरी जाति का बोध हो। कलम में कोई भी कलम आ सकता है, तो कलम हो गया आप लोगों का इस्म नकरा। लेकिन मैं बात करूँ लिंक लेज़र कलम की, तो लिंक लेज़र हो गया आप लोगों का इस्म मारफा। अब आगे बढ़ते हैं, साबका किसे कहते हैं। देखिए साबका जिसको इंग्लिश में कहा जाता है प्रीफिक्स और हिंदी में कहा जाता है उपसर्ग, यानी कि वैसा अक्षर यानी कि वैसा लेटर या फिर लेटर का समूह जो किसी शब्द के किसी लफ्ज़ के शुरुआत में जुड़कर उसका अर्थ बदल दे, उसे कहते हैं हम लोग साबका। जैसे कि एग्जांपल लेकर समझते हैं, पहले मोल था, मोल के आगे अन लग गया। अन में देखिए पहला हर्फ अलिफ है और दूसरा हर्फ है नून, ये दो हर्फ से मिलकर बना हुआ एक बोल सकते हैं लफ्ज़ है, ठीक है। तो ये जो दोनों हरूफ है ये मोल के शुरुआत में यानी कि स्टार्टिंग में जुड़कर अनमोल यानी कि मोल का अर्थ ही बदल दिए। मोल के आगे अन जुड़ गया तो अनमोल हो गया, यानी कि एक नया शब्द बन गया। तो इस अन को क्या बोलेंगे, साबका बोलेंगे, यानी कि वैसा हर्फ या फिर वैसा अक्षर या फिर अक्षरों का समूह जो किसी शब्द किसी लफ्ज़ के शुरुआत में जुड़कर अर्थ बदल देते उसे कहते हैं हम लोग साबका। तो पहले मोल था, मोल के आगे कौन लग गया, अन लग गया, तो अनमोल हो गया, एक नया शब्द बन गया अन लग जाने की वजह से। तो इस अन को क्या बोलेंगे, साबका बोलेंगे, प्रीफिक्स कहेंगे। उसी तरह शक था पहले, शक के आगे कौन लगा, बे लगा। बे ये हर्फ का समूह है, तो बे लगने की वजह से जिसमें दो हर्फ है, बे है और ये है, ठीक है। तो ये हर्फ के समूह का जो समूह है शक के आगे लग गया तो बेशक बन गया, एक नया लफ्ज़ एक नया शब्द बनकर तैयार हो गया बेशक। तो बे क्या हो जाएगा आप लोगों का साबका। उसी तरह सफ़र था पहले, शुरुआत में हम लग गया तो ये हम क्या कहलाएगा, साबका कहलाएगा, क्योंकि हम लगने की वजह से एक नया शब्द बन गया हम सफ़र। पहले पढ़ता, शुरुआत में क्या लग गया, अन लग गया, अनपढ़ हो गया, तो अन क्या कहलाएगा, साबका। इसी तरह आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, कोई भी एक वर्ड दे देगा लफ्ज़ बेशक, बेशक में साबका बताइए कौन है, ऑप्शन में दिया रहेगा बे, तो बे आप लोगों को टिक कर देना है, क्योंकि बे लगने की वजह से ही एक नया वर्ड बना है बेशक।
तो बे क्या हो जाएगा? साबका। याद रखना है, सौ से साबका और सौ से शुरू, यानी कि जो हर्फ या फिर हर्फ का समूह शुरू में, किसी लफ्ज़ के शुरू में जुड़कर अर्थ बदल दे उसे कहते हैं साबका। ये याद रखने का ट्रिक है, जो लफ्ज़ के शुरू में जुड़कर अर्थ बदल दे उसे कहते हैं साबका। अन में, अनमोल में अन क्या है? साबका है, जो कि शुरू में जुड़ा हुआ है। उसी तरह लाहका, ला से लाहका, ला से लास्ट, यानी कि वैसा हर्फ या फिर हर्फ का समूह जो किसी शब्द के, लफ्ज़ के लास्ट में जुड़कर उसका अर्थ बदल दे और एक नया शब्द, एक नया लफ्ज़ बन जाए, उसे कहते हैं हम लोग लाहका। देखिए जैसे कि दिल था पहले, दिल के लास्ट में देखिए ला से लाहका, ला से लास्ट, यानी कि दिल के लास्ट में जाकर दार जुड़ गया तो एक नया शब्द बन गया दिलदार। तो दिलदार ये जो है ना, इस शब्द में, इस लफ्ज़ में लास्ट में कौन जाकर जुड़ा है? दार। तो इस दार को बोलेंगे आप लोग क्या? लाहका, जो कि लास्ट में जाकर जुड़ गया है। ये हर्फ एक दो तीन, इसमें तीन हर्फ है, यानी कि तीन हर्फ का ये समूह है, ठीक है। तो ये दार जो है इस शब्द के, इस लफ्ज़ के लास्ट में जाकर जुड़ने की वजह से एक नया शब्द बन गया, नया लफ्ज़ बन गया दिलदार। तो इस दार को क्या कहेंगे आप लोग? लाहका बोलेंगे। उसी तरह था पहले दर्द और लास्ट में क्या जुड़ गया? नाक। नाक जुड़ जाने की वजह से एक नया शब्द, एक नया लफ्ज़ बन गया दर्दनाक। तो नाक को क्या आप लोग बोलेंगे? लाहका। ध्यान में रहे, जो लास्ट में जाकर जुड़ जाए, ला से लाहका, ला से लास्ट, यानी कि जो लास्ट में जाकर जुड़ जाए। तो नाक जो है ना लास्ट में आकर जुड़ गया और एक नया शब्द बन गया दर्दनाक। उसी तरह खिदमत था पहले और लास्ट में क्या आकर जुड़ गया? गार। तो इसमें लाहका कौन है? गार है, जो कि लास्ट में आकर जुड़ गया है, तो खिदमतगार बन गया। चौकी था, लास्ट में क्या जुड़ गया? दार। तो दार हो गया आप लोगों का लाहका, ठीक है, चौकीदार बन गया। तो इस तरह ढेर सारे लफ्ज़ मिलेंगे जिसमें साबका और लाहका होता है। तो इस तरह से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कि दर्ज ज़ैल में कोई भी एक शब्द दे देगा, जैसे कि दर्दनाक, इसमें लाहका बताइए, ऑप्शन में दिया रहेगा नाक, तो नाक को टिक कर देना है। लाहका को इंग्लिश में कहा जाता है सफिक्स और हिंदी में कहा जाता है प्रत्यय। ये भी उपसर्ग और प्रत्यय मैं हिंदी में भी पढ़ाई हूँ। अगर आप लोगों को हिंदी ग्रामर भी पढ़ना है तो इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है, आप लोग जाकर पढ़ सकते हैं। Hindi grammar for all exam के नाम से प्लेलिस्ट सेव है, आप लोग देख सकते हैं और हिंदी ग्रामर भी पढ़ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, वाहिद से जमा बनाने के लिए आप लोग के एग्जाम में पूछा जाता है, ये हर साल पूछना है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है, ये हर साल पूछा जाता है और तीन चार क्वेश्चन पूछा जाता है वाहिद से जमा बनाने के लिए। वाहिद किसे कहते हैं? वाहिद को इंग्लिश में कहा जाता है सिंगुलर और हिंदी में कहा जाता है एक वचन, यानी कि किसी भी एक चीज़ को कहेंगे वाहिद। वाहिद का मतलब एक, मतलब किसी भी एक चीज़ को आप लोग क्या बोलेंगे? वाहिद। और जमा का मतलब होता है प्लूरल, मतलब जमा को इंग्लिश में कहा जाता है प्लूरल और हिंदी में बहुवचन, यानी कि एक से ज़्यादा सामान को कहते हैं जमा, प्लूरल। एक आँख है तो वाहिद, दो आँख हो गया तो जमा, एक मार्कर है तो वाहिद, एक से ज़्यादा हो गया दो तीन चार पाँच तो जमा। मतलब एक चीज़ को वाहिद कहा जाता है और एक से ज़्यादा सामान को कहते हैं जमा। अब देखिए लफ्ज़ है, एक लफ्ज़ को हम लोग क्या बोलेंगे? वाहिद। तो इसी तरह से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, कोई भी एक लफ्ज़ दे देगा और बोलेगा कि इसका जमा बताइए। लफ्ज़ एक, एक लफ्ज़ है, एक वर्ड है, तो उसको तो आप लोग वाहिद बोल रहे हैं, लेकिन ढेर सारे लफ्ज़ हैं तो ढेर सारे लफ्ज़ को क्या बोलेंगे? इसका जमा क्या कहलाएगा? प्लूरल अल्फाज।
लफ्ज़ का जमा यानी कि प्लूरल क्या होता है? अल्फाज। शायर, एक शायर है तो ठीक है, वाहिद कहलाएगा, लेकिन शायर ये जो वाहिद है इसका मतलब ढेर सारे शायर हो गए एक साथ तो क्या बोलेंगे? शायर का जमा क्या होगा, प्लूरल क्या होगा? तो शुअरा होगा, ठीक है। ख़त है तो एक ख़त तो ये वाहिद, एक से ज़्यादा ख़त तो इसका प्लूरल क्या होगा? ख़त का प्लूरल यानी कि जमा तो खुतूत। तो इसी तरह आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। मान लीजिए जिस्म दे दिया, बोलेगा कि जिस्म का जमा क्या है, जिस भी ऑप्शन में आप लोग को अजसाम दिखाई दे उसको आप लोग को टिक कर देना है। जिस्म जो कि वाहिद है इसका जमा यानी कि प्लूरल होगा अजसाम। खातून, एक खातून है तो ये वाहिद, बोलेगा कि खातून का जमा बताइए तो खातून का जमा क्या होगा? ख़वातीन, ठीक है, खातून का प्लूरल बहुवचन ख़वातीन। मंजिल है, मंजिल का जमा मनाजिल। तो इस तरह कोई भी, अब ज़रूर नहीं किसी में से पूछेगा, जो कोई भी हो कोई भी लफ्ज़ उठा सकता है और बोलेगा कि बताइए इसका जमा क्या होगा, जमा आप लोग को प्लूरल बता देना है। आगे बढ़ते हैं मुतरादिफ, यानी कि मुतरादिफ का मतलब क्या? पर्यायवाची शब्द, एक समान अर्थ रखने वाले शब्द को, एक समान अर्थ रखने वाले लफ्ज़ को कहते हैं मुतरादिफ। जैसे कि आगाज़ और इब्तदा, दोनों का अर्थ एक ही है, दोनों का मतलब एक ही है। आगाज़ का मतलब भी होता है शुरुआत और इब्तदा का मतलब भी होता है शुरुआत, दोनों का मतलब क्या है? एक है, दोनों का अर्थ एक है। तो एक समान अर्थ रखने वाले शब्द को कहते हैं मुतरादिफ। आब या फिर पानी, दोनों का मतलब एक ही है। आब जम, आब जमजम आप लोग सुने होंगे ना, यानी कि जमजम का पानी, तो आब का मतलब होता है पानी, या फिर अगर आप लोग पानी बोलना चाहें तो पानी या फिर आब, दोनों का मतलब क्या है? एक है। तो ये दोनों क्या है? एक दूसरे के मुतरादिफ लफ्ज़ है। तो इसी तरह आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, कोई भी एक दे देगा, मतलब आगाज़, आगाज़ का मुतरादिफ क्या होगा, ऑप्शन में दिया रहेगा इब्तिदा, तो टिक, टिक कर देना है। इस तरह से वो कोई भी लफ्ज़ उठा सकता है। तारीकी का मुतरादिफ क्या होगा? तारीकी का अंधेरा, तारीकी बोलिए फिर अंधेरा बोलिए, बात तो एक ही है, तारीकी का मतलब ही होता है अंधेरा। चांद, चांद को महताब भी कहा जाता है, तो चांद बोलिए फिर महताब बोलिए, बात एक ही है। तो ये एक दूसरे के क्या है? मुतरादिफ लफ्ज़ है, ठीक है, पर्यायवाची शब्द है। इस तरह आप लोग के एग्जाम में कोई भी वर्ड दे सकता है, याद रखना है। ये सारा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगला टॉपिक देखते हैं, ज़िद या फिर अजदाद। ज़िद, ज़िद एक वाहिद है यानी कि सिंगुलर वर्ड है, और अजदाद जिद का जमा है यानी कि प्लूरल है। जिद का जमा यानी कि प्लूरल क्या है? अजदाद। जिद का मतलब होता है अपोजिट वर्ड यानी कि उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द, जिसको हिंदी में कहा जाता है विपरीतार्थक शब्द। तो यानी कि उल्टा अर्थ रखने वाले शब्द को क्या कहते हैं? जिद कहते हैं। जैसे कि फ़तह, फ़तह का मतलब होता है जीत और शिकस्त का मतलब होता है हार। तो फ़तह का उल्टा शिकस्त, यानी कि फ़तह का ज़िद क्या होगा? शिकस्त। इसी तरह आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा, कोई भी एक शब्द दे दे, जैसे कि जैसे कि सवाब, सवाब का ज़िद क्या होगा? तो सवाब का ज़िद यानी कि उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द है अजाब, तो सवाब का ज़िद क्या है? अजाब। करीब का उल्टा यानी कि ज़िद बईद। तो इस तरह कोई भी एक लफ्ज़ उठा देगा और बोलेगा कि बताइए इसका ज़िद क्या है, ऑप्शन में देखना है कौन सा ज़िद है और आप लोग को एकदम सही सही टिक करके आना है। आगे बढ़ते हैं, इसमें मुसग्गर, ये भी आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछना ही पूछना है। इसमें मुसग्गर और इसमें मुसग्गर, इसमें मुसग्गर और इसमें मुकब्बर, ये दोनों टॉपिक है ना, इससे भी आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है और ये हंड्रेड परसेंट है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। इसमें मुसग्गर किसे कहते हैं?
वैसा नाम, इस्म का मतलब क्या, नाम, वैसा नाम जो छोटा होना जाहिर करे, जिस नाम से छोटा होना पता चले उसे कहते हैं हम लोग इसमें मुसग्गर। जैसे कि संदूक के जगह संदूकचा बोला जाए तो पता चलेगा कि संदूक से छोटा है संदूकचा, तो संदूकचा से क्या पता चल रहा है, इस नाम से क्या पता चल रहा है कि ये छोटा सामान है, मतलब जिस नाम से छोटापन जाहिर हो उस नाम को कहते हैं हम लोग इसमें मुसग्गर। तो संदूकचा क्या हो गया, इसमें मुसग्गर हो गया। बागीचा, बाग की जगह बागीचा बोला जाए तो बागीचा बाग से छोटा समझ में आएगा, छोटा मतलब जाहिर होगा, तो बागीचा क्या हो गया आप लोगों का, इसमें मुसग्गर। उसी तरह कटोरा की जगह कटोरी बोले तो कटोरी, हाँ पता चलेगा कि कटोरा से छोटा है कटोरी, तो छोटापन जाहिर हो रहा है ना, तो इसको भी आप लोग बोल देंगे इसमें मुसग्गर। घंटी, घंटा की जगह घंटी बोला जाए तो घंटी हो जाएगा इसमें मुसग्गर, वगैरह वगैरह ढेर सारे नाम है। तो कोई भी लफ्ज़ उठाकर पूछ सकता है कि बताइए इसमें इसमें मुसग्गर कौन है, यानी कि दर्ज ज़ैल में इसमें मुसग्गर कौन है, आप लोग को बताना है। ऑप्शन में चार ऑप्शन दिया रहेगा, जो भी आप लोग को इसमें मुसग्गर दिखाई दे उसको टिक कर देना है। अब आगे बढ़ते हैं, इसमें मुकब्बर किसे कहते हैं। मुकब्बर का मतलब होता है बड़ा किया हुआ, यानी कि जिस नाम से बड़ापन जाहिर हो, बड़ा होना जाहिर हो, उसे कहते हैं इसमें मुकब्बर। जैसे कि बागीचा की जगह बाग बोले तो पता चल रहा है कि बाग जो है ना बागीचा से बड़ा है, बड़ापन जाहिर हो रहा है, तो बाग क्या हो गया इसमें मुकब्बर। मतलब मुसग्गर का ठीक उल्टा होता है इसमें मुकब्बर। मुसग्गर का मतलब छोटा किया हुआ जिससे छोटापन जाहिर हो, और मुकब्बर बड़ा किया हुआ यानी कि जिससे बड़ापन जाहिर हो। घं घंटी के जगह घंटा बोला जाए तो घंटा समझ में आ रहा है कि घंटी से बड़ा है, तो घंटा क्या हो गया आप लोगों का इसमें मुकब्बर, जिससे बड़ापन जाहिर हो, घंटा, तो घंटा क्या होगा इसमें मुसब, इसमें मुकब्बर। बाल्टी की जगह बाल्टा बोला जाए तो बाल्टा <laughs> यानी कि ये क्या है, इसमें मुकब्बर, बड़ापन जाहिर हो रहा है। कटोरी की जगह कटोरा बोला जाए तो कटोरा से पता चल रहा है कि कटोरा कटोरी से बड़ा है, तो इसको क्या बोलेंगे, मुकब्बर बोलेंगे। इसमें मुकब्बर वगैरह वगैरह ढेर सारा नाम है, कोई भी लफ्ज़ उठाकर पूछ सकता है कि बताइए कौन सा इसमें है, तो आप लोग को बताना है। तो यहाँ तक I think समझ में आ गया होगा। मैं फिर से बोर्ड मिटाती हूँ और इसके अगले टॉपिक को लिखती हूँ। अभी ढेर सारा टॉपिक बचा हुआ है। आप लोग को क्या लगा इतना ही पर कंप्लीट? जी नहीं, urdu grammar के ऑल टॉपिक को कंप्लीट कर रहे हैं जो कि आप लोग के एग्जाम में हर साल पूछे जाते हैं। तो इतना आसानी से कैसे कंप्लीट हो सकता है, थोड़ा सा समय लगेगा, लेकिन हर एक पॉइंट को आप लोग को समझते चलना है। और हाँ, समझ में आ रहा है तो कमेंट करके बताते रहिए कि हाँ हमें समझ में आ रहा है, और कोई भी डाउट है तो भी आप हमें कमेंट करके ज़रूर पूछें कि हाँ यहाँ पर नहीं समझ में आया या फिर यहाँ पर कुछ डाउट है। इससे हमें पता चलेगा ना कि आप लोगों को किस तरह से डाउट हो रहा है या फिर समझ में आ रहा है कि नहीं। ये हर एक चीज़ जो भी है आप अपनी फीलिंग कमेंट में लिखकर, कमेंट किस लिए बनाया गया है, लिखने के लिए, तो लिखकर बताते रहिएगा। तो फिलहाल अभी मैं बोर्ड मिटाती हूँ और इसके अगले टॉपिक को लिखती हूँ। तो चलिए, जैसा कि आप लोग देख ही सकते हैं इतना लंबा चौड़ा मैं फिर से लिख दी, इन सभी टॉपिक्स को हमें समझना है। नेक्स्ट टॉपिक है मुज़क्कर और मुअन्नस। ये दोनों ऐसा टॉपिक है ना जिससे रिलेटेड क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में हर साल पूछा जाता है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। तो समझ लीजिए इन दोनों टॉपिक को। मुज़क्कर जिसको हिंदी में कहा जाता है पुल्लिंग, यानी कि वैसे शब्द जिससे पुरुष जाति का होना पता चले, मेल का होना पता चले, उसे कहते हैं हम लोग मुज़क्कर यानी कि पुल्लिंग। जैसे मैं बोल दूँ दादा, मामा, चाचा, काका, इसे पता क्या चल रहा है कि ये लोग मेल हैं, पुरुष हैं। तो इन सभी नाम को आप लोग क्या बोलेंगे, इन सभी शब्द को मुज़क्कर कहेंगे। और मुअन्नस जिसको हिंदी में कहा जाता है स्त्रीलिंग, यानी कि वैसे शब्द जिससे स्त्री जाति का होना पता चले, औरत का होना पता चले, उसे कहते हैं हम लोग मुअन्नस। जैसे कि दादी, मामी, काकी, चाची, नानी वगैरह। तो ये इससे पता क्या चल रहा है कि ये लोग स्त्री हैं, औरत हैं। तो इस तरह के शब्द को हम लोग बोलेंगे मुअन्नस। मुज़क्कर जिससे पुरुष जाति का होना पता चले, मुअन्नस जिससे स्त्री जाति का होना पता चले। अब देखिए मुज़क्कर का एग्जाम्पल मैं लिख दी हूँ, दही। दही खट्टा है, ऐसे कभी आप लोग सुने हैं दही खट्टी है? नहीं, दही खट्टा है, यानी कि दही क्या है, मुज़क्कर है, पुल्लिंग है, ठीक है। उसके बाद से है वक्त, मेरे जाने का वक्त हो गया, ऐसे थोड़ा ना होता है मेरे जाने का वक्त हो गई, हो गई नहीं हो गया। वक्त क्या है, मुज़क्कर यानी कि पुल्लिंग है। काजल, बुखार, पागल, दरिया, मोती, घी, दम वगैरह, मतलब ये सभी शब्द क्या है, मुज़क्कर है। और इसी तरह आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, नीचे चार ऑप्शन दिया रहेगा और पूछेगा क्वेश्चन कि दर्ज ज़ैल में से कौन मुज़क्कर लफ्ज़ है, और चारों ऑप्शन में कोई एक मुज़क्कर लफ्ज़ दे देगा और आप लोग को पहचानना है, ठीक है। I think आप लोग पहचान पाएंगे क्योंकि मुज़क्कर और मुअन्नस अगर समझ गए तो आसानी से आप लोग बता सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, मुअन्नस का मैं एग्जाम्पल लिख दी हूँ, सुबह। सुबह हो गया नहीं, सुबह हो गई। सुबह क्या है, मुअन्नस है यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़ है, ठीक है। सुबह हो गई तो सुबह क्या है, मुअन्नस। धूप, धूप मुअन्नस है, धूप निकल गई, आज धूप बहुत तेज़ निकली है, इस तरह धूप तेज़ निकला है नहीं निकली है, धूप क्या है, मुअन्नस, याद रखिएगा। तस्वीर भी क्या है, मुअन्नस। दुनिया, हवा, बोतल, सड़क, आदत, किताब, ये सब वगैरह वगैरह जितने भी शब्द हैं ये मुअन्नस कहलाएंगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक है इस्म आला। इस्म आला किसे कहते हैं? इस्म का मतलब मैं आप लोगों को बता दी हूँ नाम, यानी कि वैसा नाम, वैसा लफ्ज़ जिससे किसी औज़ार या फिर हथियार का होना ज़ाहिर हो, उसे कहते हैं हम लोग इस्म आला। जैसे कि हथौड़ी, हथौड़ी से क्या पता चल रहा है, हथौड़ी एक औज़ार है, तो जिस नाम से औज़ार या फिर हथियार का होना पता चले उसे कहते हैं हम लोग इस्म आला। तो हथौड़ी क्या हो गया, एक औज़ार है, तो इसको बोलेंगे इस्म आला। थर्मामीटर ये भी हो गया इस्म आला। लाठी हो गया, चाकू हो गया, बंदूक हो गया, ये सभी क्या कहलाएंगे, इस्म आला कहलाएंगे वगैरह वगैरह। जितने भी नाम जिससे किसी औज़ार या फिर हथियार का होना पता चले उसे कह देंगे आप लोग इस्म आला। इस्म सूत किसे कहते हैं? इस्म सूत इस मतलब नाम, यानी कि वैसा नाम जो किसी आवाज़ को ज़ाहिर करे, जैसे कि म्याऊं म्याऊं, ये क्या है, एक आवाज़ है। तो वैसा नाम जो, वैसा लफ्ज़ जो किसी आवाज़ को ज़ाहिर करे उसे कहते हैं हम लोग इस्म सूत। तो म्याऊं म्याऊं हो गया इस्म सूत। खट खट, ये भी आवाज़ ही का नाम है, तो खट खट हो गया इस्म सूत। छम छम, कू कू वगैरह वगैरह जितने भी आवाज़ के नाम हैं, जिस जिस नाम से आवाज़ का होना पता चले उसे कहेंगे हम लोग इस्म सूत। तो अब इससे भी आप लोग एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा तो आप लोग बता सकते हैं ना, नो डाउट बता सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, आगे है मुहावरा। जी हाँ, आप, आप लोगों के एग्जाम में हर साल मुहावरा से क्वेश्चन पूछना ही पूछना है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। कुछ मुहावरे लिख दी हूँ मैं यहाँ पर, जैसे कि आसमान से तारे तोड़ना, इसका अर्थ क्या होता है? कोई भी एक मुहावरा उठा देगा और पूछेगा कि इसका अर्थ बताइए, या फिर अर्थ दे देगा और बोलेगा कि इसका मुहावरा क्या है, उल्टा पूछ सकता है। तो देखिए, आसमान से तारे तोड़ना का मतलब क्या होता है? बहुत मुश्किल काम करना। आसमान से तारे तोड़ना बहुत मुश्किल काम नहीं है। कोई इंसान आसमान से कैसे जाकर तारे तोड़ सकता है? मुहावरा का अर्थ निकालना है ना तो थोड़ा अपना सेंस लगाने की कोशिश कीजिएगा। आसमान है, आसमान से तारे तोड़ना कोई आसान काम है? बहुत ही ज़्यादा मुश्किल काम है। यानी कि आसमान से तारे तोड़ने का अर्थ क्या होता है? बहुत मुश्किल काम करना। और नेक्स्ट मुहावरा है आफ्ताब को चिराग दिखाना। जी हाँ, आफ्ताब को चिराग दिखाना। भाई कौन वो गधा होगा जो आफ्ताब को चिराग दिखाएगा? यानी कि जो अक्लमंद इंसान है उसको अकल सिखाना, अकल बताना। आफ्ताब का, आ, आफ्ताब को चिराग दिखाने का मतलब होता है कि अक्लमंद को अकल बताना, जो ऑलरेडी बुद्धिमान है उसको बुद्धि जाकर दो। उसका मतलब मुहावरा क्या होगा? आफ्ताब को चिराग दिखाना। आगे बढ़ते हैं, उल्टी गंगा बहना। उल्टी गंगा बहना ये जो मुहावरा है इसका अर्थ होता है रस्म और रिवाज के खिलाफ होना। जो लोग रस्म और रिवाज के खिलाफ होते हैं उसका, उसके लिए मुहावरा हो सकता है उल्टी गंगा बहना। और नेक्स्ट मुहावरा है आ बैल मुझे मार। ये तो आप लोग सुने होंगे, मोस्ट फेमस है, आप लोग जानते भी होंगे इसका अर्थ। आ बैल मुझे मार का अर्थ होता है ख्वामखा के झगड़े में पड़ना, यानी कि जिस झगड़े से आपका कोई रिश्ता नाता नहीं है, जिस टॉपिक से, सिर्फ झगड़ा ही नहीं, जिस मुद्दे से, जिस बात से आप लोग का कोई रिश्ता नाता नहीं है, उसमें जानबूझकर अपने आप को ढकेलना, जानबूझकर उसमें कूद पड़ना और अपने आप को परेशानी में डाल लेना, उसी का मुहावरा क्या होता है? आ बैल मुझे मार। ठीक है, खुद को परेशानियों में डाल लेना। और उसके बाद से नेक्स्ट मुहावरा है दांत खट्टे करना। दांत खट्टे करना का अर्थ होता है परेशान करना। हिंदुस्तानी फ़ौज ने पाकिस्तानियों के दांत खट्टे कर दिए, तो दांत खट्टे करने का अर्थ क्या होता है? परेशान कर देना वगैरह वगैरह। इस दुनिया में ढेर सारे मुहावरे हैं, तो कोई भी मुहावरा उठा सकता है और उसका अर्थ पूछ सकता है। तो I think आप लोग को यहाँ तक समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, जुमला दुरुस्त करने के लिए पूछता है, जो कि बहुत ज़्यादा आसान है। जुमला दुरुस्त यानी कि सेंटेंस ठीक है कि नहीं, हंड्रेड परसेंट सही है कि नहीं, ये आप लोग को चेक करना रहता है। चार ऑप्शन में दिया रहता है और क्वेश्चन पूछता है कि दर्ज ज़ैल में कौन सा जुमला दुरुस्त है, और चार ऑप्शन में चार ठो जुमला दिया रहेगा। जैसे कि देखिए एग्जाम्पल ले ली हूँ मैं, तुम्हारी याद सताती है। तो देखिए चार ऑप्शन कैसे देगा, तुम्हारी याद सताती है ए में दे देगा, बी ऑप्शन में दे देगा तुम्हारा याद सताती है, सी में दे देगा तुम्हारी याद सताता है, और डी में दे देगा तुम्हारी को याद सताती है। तो बताइए कौन सा सेंटेंस, कौन सा जुमला सही है? तुम्हारी याद सताती है। अगर तुम्हारी याद सताती है के जगह तुम्हारा याद सताती है रहेगा तो अच्छा नहीं ना लग रहा है। तुम्हारा याद सताती है थोड़ा ना होता है, या फिर तुम्हारी याद सताता है थोड़ा ना होता है। सही और परफेक्ट जुमला क्या है? तुम्हारी याद सताती है। तो आप लोगों को दुरुस्त यानी कि परफेक्ट हंड्रेड परसेंट सही जुमला सेलेक्ट करना होता है कि कौन सा चारों ऑप्शन में से जुमला दुरुस्त है, यानी कि सही जुमला है, तो उसको आप लोगों को टिक करना रहता है। तो इस तरह आप लोग देख लीजिएगा कि कौन सा जुमला दुरुस्त है। जैसे कि नेक्स्ट एग्जांपल लिख दी हूँ, मेरा हाथी मर गया, तो ऑप्शन में दिया रहेगा मेरा हाथी मर गया, मेरी हाथी मर गया, मेरा हाथी मर गई और आ, मेरे हाथी मर गए, मेरे हाथी मर गया। तो बताइए क्या रहेगा, मेरा हाथी मर गया, ये है हंड्रेड परसेंट सही और जुमला मतलब हंड्रेड परसेंट परफेक्ट ये जुमला है। तो इस तरह आप लोग को पहचानना रहता है कि कौन सा जुमला दुरुस्त है। पायल की झनकार से महल गूंज उठा, तो ये परफेक्ट जुमला है, एकदम हंड्रेड परसेंट सही। इसी में थोड़ा सा बदल कर दे देगा, पायल की जगह का दे देगा, पायल का झनकार से महल गूंज उठा, तो पायल का तो नहीं होगा, यही आप लोग को ध्यान में रखना है, का की, और लास्ट में है भी, है और है में ध्यान रखिएगा। जैसे कि हामिद पढ़ता पढ़ता है, हामिद पढ़ता है, और ऑप्शन में दिया रहेगा हामिद, एक इस तरह से दे देगा हामिद पढ़ता, और ये वाला है, ये है है और ये है है। तो स्टूडेंट इस इस दोनों है और है में थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको लगता है कि ये सही है और ये टिक करके सही आ जाते हैं, हामिद पढ़ता है, जबकि ये नहीं होगा, हामिद पढ़ता है, ये वाला है रहेगा, ना कि ये वाला है। तो इसमें थोड़ा सा आप लोग ध्यान में रखिएगा, ये ये है और ये है, दोनों ध्यान में रखना है, हामिद पढ़ता है ना कि है, ठीक है। तो इसमें स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, तो आप लोग को कंफ्यूज नहीं होना है, सही परफेक्ट लगा कर आना है। तो इस तरह आप लोगों को जुमला जो दुरुस्त है उसको पहचानना रहता है। हामिद पागल हो गया, हो गया है तो है, देखिए यहाँ पर ऑप्शन में एक इस तरह है दिया रहेगा, तो जिसमें ये दिया रहेगा ना, ये वाला है, इसको नहीं लगाइएगा, सही और परफेक्ट क्या है, ये वाला है, हामिद पागल हो गया है। इसमें सिफत, इसमें सिफत यानी कि जिसको इंग्लिश में कहा जाता है एडजेक्टिव और हिंदी में कहा जाता है विशेषण। इसमें मतलब नाम, यानी कि वैसा नाम या फिर वैसा लफ्ज़ जो किसी की विशेषता बताए उसको कहते हैं इसमें सिफत। क्वालिटी, विशेषता बताए, उसे क्या, उसी को क्या कहते हैं इसमें सिफत। जैसे कि मैला कपड़ा, मैला कपड़ा, कपड़ा की विशेषता कौन बता रहा है, कपड़ा की क्वालिटी कौन बता रहा है, मैला, यानी कि कपड़ा क्या है, मैला है, तो ये मैला, ये जो है ना, ये क्वालिटी बता रहा है कपड़ा की, तो मैला क्या हो जाएगा इसमें सिफत, ठीक है। सफ़ेद चूहा, चूहा कैसा है, सफ़ेद है, तो सफ़ेद क्वालिटी बता रहा है चूहा की, विशेषता बता रहा है कि सफ़ेद चूहा है, तो सफ़ेद क्या हो जाएगा इसमें सिफत यानी कि विशेषण, जो विशेषता बताए, तो सफ़ेद ये विशेषता बता रहा है चूहा की, तो सफ़ेद क्या हो गया इसमें सिफत यानी कि एडजेक्टिव। उसी तरह खूबसूरत लड़की, लड़की कैसी है तो खूबसूरत है, तो खूबसूरत लड़की की विशेषता है ना, तो खूबसूरत को क्या बोल देंगे इसमें सिफत। तेज घोड़ा, घोड़ा कैसा है तो तेज है, क्वालिटी बताया जा रहा है घोड़ा की, तो तेज क्या हो गया इसमें सिफत। नेक लड़का, लड़का कैसा है तो नेक है, लड़का की क्वालिटी पता चल गई, विशेषता पता चल गया, नेक क्या हो जाएगा इसमें सिफत, वगैरह वगैरह। इसी तरह आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कि दर्ज ज़ैल में इसमें सिफत कौन है, ऑप्शन में चार ऑप्शन दिया रहेगा, किसी एक ऑप्शन में इसमें सिफत दिया रहेगा, तो I think आप लोग बता देंगे ना, बिल्कुल बता देंगे। आगे बढ़ते हैं, इसमें ज़मीर किसे कहते हैं? इसमें ज़मीर जिसको इंग्लिश में कहा जाता है प्रोनाउन और हिंदी में कहा जाता है सर्वनाम, यानी कि जो नाम के बदले में यूज़ हो उसे कहते हैं सर्वनाम, और उर्दू में इसमें ज़मीर। इस्म के बदले में जो लफ्ज़ यूज़ किया जाता है ना उसी को कहते हैं इसमें ज़मीर। जैसे कि वह, मैं बोलूँ कि हामिद आया, हामिद खाना खाया, हामिद थोड़ा सा खेला, हामिद थोड़ा सा पढ़ा, हामिद थोड़ा सा सोया, उसके बाद से हामिद जो है ना फिर चला गया। तो बार बार हामिद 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 नाम लेना अच्छा नहीं ना लग रहा है, तो और लग रहा है ना। तो हामिद की जगह अगर मैं ये बोलूँ कि हामिद आया, वो खाना खाया, खाना खाकर थोड़ा सा सोया, फिर वह चला गया, तो वह हामिद के जगह पर मैं कौन सा लफ्ज़ यूज़ कर रही हूँ, वह, तो वह हो गया आप लोगों का इसमें ज़मीर, यानी कि जो नाम के बदले में यूज़ होता है उसे कहते हैं हम लोग इसमें ज़मीर। मैं, तुम, हम, तुम्हारा, मेरा वगैरह वगैरह जो नाम के बदले में यूज़ होता है लफ्ज़, उस लफ्ज़ को कहते हैं इसमें ज़मीर, याद रखना है, यानी कि प्रोनाउन। आगे बढ़ते हैं, इसमें ज़र्फ़। इसमें ज़र्फ़ जो कि किसे कहते हैं, इस्म यानी कि नाम, वैसा नाम जो किसी जगह या फिर वक्त को बताए उसे कहते हैं इसमें ज़र्फ़। जैसे कि मस्जिद, मस्जिद जगह का नाम है ना, मस्जिद से क्या पता चल रहा है कि एक जगह का नाम है ये, तो मस्जिद क्या हो जाएगा इसमें ज़र्फ़। जगह और वक्त के नाम को कहते हैं इसमें ज़र्फ़, याद रखिएगा। तो मस्जिद, मदरसा, स्कूल, ये सब क्या है, जगह का नाम है, तो इसमें ज़र्फ़ बोल देंगे। सुबह, शाम, दोपहर, ये वक्त का नाम है, तो वक्त के नाम को भी इसमें ज़र्फ़ कहते हैं, तो इसको भी क्या कहेंगे, इसमें ज़र्फ़ कहते हैं, वगैरह वगैरह। इस तरह ढेर सारा एग्जाम्पल हो सकता है इसमें ज़र्फ़ की। तो I think आप लोगों को यहाँ तक समझ में आ गया होगा। कोई भी कन्फ्यूज़न हो रहा है तो कमेंट में लिख कर आप लोग पूछ सकते हैं, कमेंट में जो भी जो भी कंफ्यूजन है आप लोग लिखकर पूछ सकते हैं। और चीज़ें समझ में भी आ रही है तो भी दोबारा आप लोग लिखकर बोले कि हाँ चीज़ें समझ में आ रही है। और जितना भी मैं आप लोग को अभी टॉपिक समझाई, इन सभी टॉपिक से अगर आप लोग एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है तो आप लोग आसानी से अब बता सकते हैं ना, बिल्कुल बता सकते हैं। ये भी कमेंट में लिखकर बताएं कि हाँ अब तो हम लोग बता सकते हैं। तो चलिए अभी इतना ही पर कंप्लीट नहीं होता है, इसके आगे भी अभी ढेर सारा टॉपिक है। मैं बोर्ड मिटाती हूँ और फिर उन सभी टॉपिक्स को लिखती हूँ और आगे समझाती हूँ। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए हम लोग आगे समझते हैं। देखिए नेक्स्ट टॉपिक है इसमें मसदर। इसमें मसदर किसे कहते हैं? वह इस्म जो खुद किसी दूसरे इस्म से न बना हो लेकिन उससे ढेर सारे इस्म और फ़ेल बने, उसे कहते हैं हम लोग इस्म मसदर। जैसे कि लिखना। लिखना ये जो लफ्ज़ है, ये जो शब्द है, ये किसी दूसरे इस्म, किसी दूसरे नाम से थोड़ा ना बना है, ये अपने आप में बना है, मतलब ये अपने आप में एक लफ्ज़ है लिखना। लेकिन लिखना से ढेर सारे लफ्ज़ बन सकते हैं, जैसे कि लिखना से लिखने वाला, लिखना से लिखा, लिखावट, लिखना से लिखा, लिखी, लिखना से लिखने, लिख रही थी, लिखने वाली, लिख रहा था, लिख रही है। यानी कि लिखना अपने आप में एक शब्द है जो खुद किसी दूसरे इस्म, किसी दूसरे लफ्ज़ से नहीं बना हुआ है, लेकिन लिखना से ढेर सारे लफ्ज़ बन जा रहे हैं, ढेर सारे इस्म और ढेर सारे फ़ेल बन जा रहे हैं। तो इस लफ्ज़, इस शब्द, ये जो लिखना है इसको क्या बोलेंगे? इसमें मसदर कहेंगे। उसी तरह पढ़ना, पढ़ना क्या है? पढ़ना किसी दूसरे लफ्ज़ से नहीं बना हुआ है, वो अपने आप में एक शब्द है, एक लफ्ज़ है पढ़ना। लेकिन पढ़ना से ढेर सारे इस्म और फ़ेल बन सकते हैं, जैसे कि पढ़ना से पढ़ने वाला, पढ़ाई, पढ़ा, पढ़ रही थी, पढ़ने वाली, पढ़ रही है। तो पढ़ना क्या है? ये लफ्ज़ है जिससे ढेर सारे इस्म और फ़ेल बन जा रहे हैं, लेकिन ये खुद किसी दूसरे इस्म से नहीं बना हुआ है, तो पढ़ना हो जाएगा इसमें मसदर। उसी तरह हंसना, खेलना, दौड़ना, कूदना, ये सब क्या हो जाएगा? इसमें मसदर कहलाएगा। तो यहाँ से भी आप लोग के बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, तो याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, इसमें जामिद। इसमें जामिद किसे कहते हैं? ये वह इस्म है जो खुद ना किसी इस्म से बना हो और ना ही इससे कोई दूसरा इस्म बने। मतलब जो खुद ना किसी लफ्ज़ से बना हो और ना ही इससे कोई दूसरा लफ्ज़ बने, उसे कहते हैं इसमें जामिद। जैसे कि चटाई। अब चटाई से क्या बनेगा? चटाई किसी दूसरे लफ्ज़ से नहीं बना हुआ है और ना ही इससे कोई दूसरा लफ्ज़ बनेगा। चटाई से चटाई रहा था, चटाई रही थी, ऐसे थोड़ा ना होता है। तो चटाई अपने आप में एक लफ्ज़ है जो ना खुद किसी दूसरे लफ्ज़ से बना हुआ है और ना ही इससे कोई दूसरा लफ्ज़ बनेगा। तो चटाई को आप लोग क्या बोलेंगे? इसमें जामिद कह देंगे। उसी तरह है चट्टान, दरख्त, ईंट वगैरह वगैरह, ढेर सारे नाम जिससे कोई दूसरा लफ्ज़ ना बन सके और ना ही उस ना और ना वो लफ्ज़ किसी दूसरे लफ्ज़ से बना हो, उसे कहते हैं इसमें जामिद। याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, इसमें मश्तक। इसमें मश्तक किसे कहते हैं? वह इस्म जो खुद मसदर से बना हुआ हो, वह लफ्ज़ जो मसदर से बना हुआ हो लेकिन फिर उससे आगे इस्म ना बन सके, उसे कहते हैं हम लोग इसमें मश्तक। जैसे कि लिखना से लिखने वाला तो बन गया, लिखना से लिखने वाला बन गया, लेकिन अगर आप सोचेंगे कि लिखना वाला से भी आगे और कुछ बना दे, दूसरा लफ्ज़ बना दे, तो क्या बन सकता है? लिखना से लिखने वाला बन गया, लेकिन लिखना वाला से आगे अब कुछ नहीं बन सकता है, तो इसको बोलेंगे इसमें मश्तक। यानी कि इसमें मश्तक वह इस्म, वह लफ्ज़ होता है जो मसदर से बना हो, लिखने वाला मसदर जो कि लिखना है, लिखना से बना है लिखने वाला, यानी कि लिखने वाला जो है ना ये किससे बना है? इसमें मसदर से बना है, लिखना से बना है लिखने वाला। लेकिन लिखने वाला से आगे कोई दूसरा लफ्ज़ अब नहीं बन सकता है, तो लिखने वाला को बोलेंगे इसमें मश्तक। लिखना से लिखावट हो गया, अब लिखावट के आगे सोचेंगे कि आप और कोई लफ्ज़ बना दे तो नहीं बन पाएगा। लिखना से लिखावट हो गया, अब लिखावट से आगे अब कुछ नहीं बन सकता है, तो लिखावट को कहेंगे आप लोग इसमें मश्तक। ठीक है। उसी तरह पढ़ना से पढ़ने वाला बन गया, पढ़ना क्या है? मसदर है, पढ़ना क्या कहलाएगा? इसमें मसदर। लेकिन पढ़ना से पढ़ने वाला बन गया और पढ़ने वाला से आगे अब कुछ नहीं बन सकता है, तो पढ़ने वाला जो है ना ये कहलाएगा इसमें मश्तक वगैरह वगैरह, जो मसदर से बने लेकिन उससे आगे कोई दूसरा लफ्ज़ ना बन सके, उसे कहते हैं हम लोग इसमें मश्तक। याद रखना है। आगे बढ़ रहे हैं, हासिल मसदर किसे कहते हैं? देखिए ये वह इस्म है, वह लफ्ज़ जो खुद मसदर तो नहीं है लेकिन मानी और असर मसदर जैसा ही देता हो, इसमें मसदर जैसा। एग्जाम्पल लेकर समझते हैं आहट। आहट क्या है? हासिल मसदर है। कैसे? देखिए आहट ऐसा लग रहा है ना कि आना से हल्का फुल्का मिलता जुलता है, तो आना, आना क्या है? आना है इसमें मसदर, क्योंकि आना से आने वाला, आने वाली, आ रही थी, आ रहा है, आएगी, तो आना से ढेर सारे लफ्ज़ बन जा रहे हैं, यानी कि आना क्या है, इसमें मसदर है। लेकिन जब हम लोग आहट पढ़ रहे हैं तो ऐसा लग रहा है कि आहट का जो असर है थोड़ा थोड़ा आना से मिल रहा है, यानी कि आना और आहट दोनों का असर मिल रहा है, लेकिन आहट ये जो है ना ये हासिल मसदर कहलाएगा। ये ऐसा लफ्ज़ है आहट जो असर खींच रहा है इसमें मसदर का। आहट से पता चल रहा है कि हाँ आना से कुछ रिलेटेड है, यानी कि आना से ही थोड़ा आहट बन गया है, थोड़ा सा आप बोल सकते हैं घुमा फिरा कर, तो इसीलिए आहट को आप लोग बोलेंगे हासिल मसदर। जलन, जलना हो गया इसमें मसदर, जलना से जलने वाली, जल, जल रही थी, जलेगी, या फिर जो भी, जलना क्या हो गया इसमें मसदर हो गया। लेकिन जब यहाँ पर जलन बोला जा रहा है तो ऐसा लग रहा है कि जलन जो है ना जलना से रिलेट है, ऐसा लग रहा है कि जलना से ही जलन बना हुआ है। तो जलन, अब ये जो जलन है ना इसको बोलेंगे हासिल मसदर, जो कि ये जलन खुद इसमें मसदर नहीं है, ये जो जलन है ये मसदर नहीं है, क्योंकि जलन से क्या बन सकता है, कुछ नहीं। जलन से जलन वाला थोड़ा ना हो सकता है, जलन वाली या फिर जलन जलन रही थी, ऐसे कुछ नहीं हो सकता है। जलन ये क्या है, हासिल मसदर है, लेकिन असर खींच रहा है इसमें मसदर का, ऐसा लग रहा है कि जलना से ही बना है जलन, ठीक है। तो इस जलन को क्या बोलेंगे, हासिल मसदर। थोड़ा सा का अंतर है। दौड़, दौड़ना हो गया इसमें मसदर, दौड़ना से दौड़ने वाला, दौड़ने वाली, दौड़ रही थी, दौड़ रहा है, तो दौड़ना हो गया इसमें मसदर। लेकिन दौड़ना की जगह अगर हम लोग दौड़ बोले तो ऐसा लग रहा है ना कि हल्का फुल्का मिल रहा है दौड़ना से दौड़, ऐसा लग रहा है कि दौड़ना से ही दौड़ बना हुआ है, तो दौड़ हासिल मसदर है जो कि असर खींच रहा है इसमें मसदर का, ठीक है। दौड़ पढ़ा जा रहा है लेकिन हल्का फुल्का असर आ रहा है दौड़ पढ़ने के वजह से दौड़ना का, ठीक है। तो इसको बोलेंगे आप लोग हासिल मसदर। चाह, चाहना से ऐसा लग रहा है कि चाह बना हुआ है, यानी कि चाह ये हासिल मसदर है, चाह क्या है, हासिल मसदर है, लेकिन असर खींच रहा है इसमें मसदर, यानी कि चाहना का, चाहना इसमें मसदर है। उसी तरह है दबाव, दबाना से ऐसा लग रहा है कि दबाव बना हुआ है, यानी कि दबाव हासिल मसदर है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि असर किसका है, दबाना का, यानी कि दबाना इसमें मसदर है ना, तो दबाना से ऐसा लग रहा है कि दबाव बना हुआ है, तो दबाव क्या हो जाएगा, हासिल मसदर, जो असर खींच रहा है इसमें मसदर का, ठीक है। झुकाव, झुकाव से ऐसा पता चल रहा है ना कि झुकाना से झुकाव बना है, यानी कि झुकाव हासिल मसदर है जो कि असर खींच रहा है झुकाना का, जो कि झुकाना इसमें मसदर है, ठीक है। उसी तरह मिलावट, मिलावट पढ़कर ऐसा लग रहा है ना कि मिलावट मिलाना से बना हुआ है, तो मिलाना क्या है, इसमें मसदर है, यानी कि मिलावट जो है ये असर खींच रहा है इसमें मसदर का, यानी कि मिलाना का, तो मिलावट क्या कहलाएगा? हासिल मसदर कहलाएगा। उसी तरह है गिरावट, ऐसा लग रहा है कि गिराना से गिरावट बना है, लेकिन गिराना है इसमें मसदर, यानी कि गिरावट जो है ना असर खींच रहा है गिराना का, तो ये क्या कहलाएगा? हासिल मसदर वगैरह वगैरह ढेर सारे लफ्ज़ हैं। तो इन चारों में आप लोगों को एक परसेंट भी कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट यहीं पर कंफ्यूज होकर गलत टिक करके चले आते हैं, गलत आंसर लगा कर चले आते हैं। आप लोगों को ध्यान से जब भी, भी इसमें मसदर, इसमें जामिद, इसमें मुश्तक या फिर हासिल मसदर, इन चारों टॉपिक से क्वेश्चन पूछे ना तो थोड़ा रुक जाएँ और सोच समझ कर आंसर दें, क्योंकि इन चारों में थोड़ा सा का अंतर एकदम माइनर सा, और यहीं पर स्टूडेंट गलती कर देते हैं। तो आप लोग सोच समझ कर आंसर दीजिएगा। कोई भी एक शब्द उठा लेता है, जैसे कि मान लीजिए लिखने वाला, लिखने वाला कौन सा इसम है? ऑप्शन ए में दिया रहेगा इसमें मसदर, बी में दिया रहेगा इसमें जामिद, सी में दिया रहेगा इसमें मुश्तक और डी में दिया रहेगा हासिल मसदर। बताइए लिखने वाला क्या है, ज़रा कमेंट में बताइए, तो मैं भी देख रही हूँ कि आप लोग बता पा रहे हैं कि नहीं। लिखने वाला क्या है बताइए, चार ऑप्शन है आपके सामने। तो लिखने वाला इसमें मुश्तक है, क्योंकि लिखना से लिखने वाला बना है, अब लिखने वाला से आगे कोई दूसरा लफ्ज़ नहीं बन सकता है, तो लिखने वाला क्या हो जाएगा इसमें मुश्तक। तो इसी तरह आप लोगों के बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, तो सोच समझकर आप लोगों को आंसर देना है। नेक्स्ट टॉपिक है फ़ेल लाजिम। फ़ेल लाजिम किसे कहते हैं? देखिए, वह फ़ेल, वह क्रिया, वह काम जो सिर्फ फ़ाइल को चाहे, यानी कि सब्जेक्ट को चाहे। जैसे कि हंसा, तो हंसा, सिर्फ मैं बोलूँ हंसा तो आप लोग सवाल करेंगे ना कि कौन हंसा। तो देखिए हंसा, ये जो काम है, ये जो क्रिया है, ये फ़ाइल को ढूंढ रहा है, यानी कि सब्जेक्ट को ढूंढ रहा है, काम करने वाले इंसान को ढूंढ रहा है कि भाई सब्जेक्ट कौन है, काम करने वाला, यानी कि हंसने वाला कौन है, यानी कि हंसा, ये जो फ़ेल है ये क्या कहलाएगा? फ़ेल लाजिम। क्या कहलाएगा? फ़ेल लाजिम, जो कि फ़ाइल यानी कि क्रिया करने वाले इंसान को ढूंढ रहा है कि भाई कौन हंसा। तो मैं बोल दी कि महमूद हंसा, तो महमूद क्या हो गया? फ़ाइल यानी कि सब्जेक्ट हो गया, जो कि हंसने का काम किया। तो महमूद बता देने से ये इसका, ये जो सेंटेंस है इसका अर्थ पूरा हो गया, मीनिंग समझ में आने लगा। सिर्फ हंसा बोल रहे थे तो इसका अर्थ नहीं समझ में आ रहा था कि हंसा भाई कौन हंसा, सवाल अपने आप से ही उठ रहा था। तो जैसे ही मैं महमूद लगा दी कि महमूद हंसा, तो अर्थ पता चल गया, यानी कि फ़ाइल पता चलते ही इसका अर्थ पूरा हो गया, अर्थ यानी कि मीनिंग जो है ना कंप्लीट हो गया। तो इस तरह के फ़ेल को क्या कहते हैं? फ़ेल लाजिम, जो कि सिर्फ फ़ाइल यानी कि सब्जेक्ट को चाहे, क्रिया करने वाले इंसान को ढूंढे। उसी तरह है दौड़ा, दौड़ा सिर्फ बोलूँ कि दौड़ा तो सवाल अपने आप से ही उठेगा कि भाई कौन दौड़ा, यानी कि ये जो क्रिया है किसको ढूंढ रहा है, क्रिया करने वाले इंसान को ढूंढ रहा है, सब्जेक्ट को ढूंढ रहा है कि भाई कौन दौड़ा। मैं बोल दी घोड़ा दौड़ा, तो घोड़ा जैसे ही मैं बोली तो इसका अर्थ समझ में आ गया कि अच्छा घोड़ा दौड़ा, मीनिंग कंप्लीट हो गया। तो इस तरह के क्रिया को फ़ेल लाजिम। उसी तरह है गिरा, कौन गिरा? तो कलम गिरा, या फिर आ, मैं बोल दी कि हामिद गिरा, तो जैसे ही मैं फ़ाइल यानी कि सब्जेक्ट का नाम ले रही हूँ वैसे ही अर्थ पूरा हो जा रहा है। तो इस तरह की क्रिया को कहेंगे फ़ेल लाजिम, यानी कि इस तरह के फ़ेल को फ़ेल लाजिम कहेंगे, वगैरह वगैरह। ढेर सारे फ़ेल हैं जिसको जो कि फ़ाइल यानी कि सब्जेक्ट को चाहे उसे कहते हैं हम लोग फ़ेल लाजिम, याद रखना है। तो I think आप लोग को यहाँ तक समझ में आ गया होगा। फिर से मैं बोर्ड मिटाती हूँ और urdu grammar के अगले टॉपिक्स को लिखती हूँ और मैं आप लोग को समझाती हूँ। आप लोगों को क्या लगा, इतना ही पर कंप्लीट नहीं, अभी और भी ढेर सारे उर्दू के टॉपिक्स बचे हुए हैं। तो चलिए यहाँ तक अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए हम लोग आगे समझते हैं। अगला टॉपिक है सवालिया, यानी कि सवालिया जुमला किसे कहते हैं। देखिए, जिस जुमले, जिस सेंटेंस से सवाल पूछना ज़ाहिर हो उसे कहते हैं हम लोग सवालिया जुमला। जैसे कि वह कौन है, पता चल रहा है ना कि सवाल पूछा जा रहा है, वह कौन है, तो वह कौन है सवाल पूछा जा रहा है, तो इस जुमले, इस सेंटेंस को क्या बोलेंगे, सवालिया जुमला। उसी तरह तुम कहाँ जा रहे हो, सवाल पूछा जा रहा है, आप कैसे हैं, मैं यह काम क्यों करूं, वगैरह वगैरह। जिस सेंटेंस से सवाल पूछना ज़ाहिर हो उस सेंटेंस, उस जुमले को क्या कहेंगे, सवालिया जुमला। और इसी तरह आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कि दर्ज ज़ैल में से कौन जुमला सवालिया है, ठीक है, तो आप लोग आसानी से अब बता देंगे। आगे बढ़ते हैं, खबरिया जुमला। जिस जुमला से खबर पता चले, न्यूज़ पता चले, उस जुमला, उस सेंटेंस को कहते हैं खबरिया। जैसे कि हामिद का ख़त आया, पता क्या चल रहा है कि हामिद का ख़त आया, आया है, मतलब हामिद का ख़त आ गया है, तो इस, इससे खबर का पता चल रहा है, तो इस सेंटेंस को आप लोग क्या बोलेंगे, खबरिया। उसी तरह सलीमा चली गई, इससे भी हमें न्यूज़ मिल रहा है कि सलीमा चली गई। अब क्या करना है, सलीमा तो चली गई, तो इसको क्या बोलेंगे, खबरिया, वगैरह वगैरह। जिस सेंटेंस से, जिस जुमले से हमें खबर यानी कि न्यूज़ मिले उसे कहेंगे खबरिया। अगर आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है तो हंड्रेड परसेंट सही लगा कर आना है। अभी देखिए ना, हाल ही फिलहाल में तुनिशा शर्मा की मौत हो गई थी, जो कि मोस्ट फेमस टीवी एक्ट्रेस थी, यंग एज था, बीस इक्कीस साल, तुनिशा ने सुसाइड कर लिया। जिस दिन हमें ये खबर मिली ना कि तुनिशा ने सुसाइड कर लिया, भाई मैं तो शॉक्ड हो गई, क्योंकि इतना यंग एज, पूरी लाइफ थी जीने के लिए, लेकिन फिर भी तुनिशा ने सुसाइड का रास्ता अपनाया। मतलब मैं मानती हूँ कि इंसान के लाइफ में परेशानियाँ हैं। अच्छा, कोई एक ऐसा इंसान ढूंढ कर बता दीजिए जिसके लाइफ में परेशानी नहीं है। हर इंसान के, सभी के पास परेशानियाँ हैं, किसी के पास कम, किसी के पास ज़्यादा, किसी के पास बहुत ज़्यादा। लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि हम सुसाइड यानी कि खुदकुशी का रास्ता अपनाएं। तो खैर, यहाँ पर हम लोग बात को हटाते हैं, आगे बढ़ते हैं बिना बात किए। अगला टॉपिक है अमरिया। अमरिया जुमला किसे कहते हैं? जिस जुमले से हुक्म ज़ाहिर हो, ऑर्डर देना पता चले, उसे कहते हैं अमरिया जुमला। जैसे कि इधर आओ, एक गिलास पानी लाओ, तुम मेरा हाथ दबाओ, चुप रहो, इधर मत जाओ, उधर आओ, वगैरह वगैरह। तो जिस जुमले में हुक्म ज़ाहिर हो, ऑर्डर दिया जाए जिस जुमले से, उसे कहते हैं अमरिया जुमला। तो इससे अगर क्वेश्चन पूछता है तो इसका भी आप लोग को आंसर एकदम सही देना है। आगे बढ़ते हैं, खिताब किसे कहते हैं। देखिए, आपके अंदर कोई खूबी है, कोई अच्छा काम किए या फिर आपके खूबी या फिर कमाली के बदले लोगों की मदद की या फिर जो कुछ भी आपके खूबी या फिर कमाली के बदले सरकार यानी कि गवर्नमेंट की तरफ से एक स्पेशल नाम दे दिया जाए, उसी स्पेशल उस ख़ास नाम को कहा जाता है खिताब। राय बहादुर जैसे कि शमसुल उलमा, पद्मश्री वगैरह वगैरह, मतलब किसी खूबी या फिर कमाली के बदले गवर्नमेंट यानी कि सरकार, हुकूमत के तरफ से जो नाम दिया जाता है ना, उसी नाम को कहते हैं खिताब, याद रखना है। उसके बाद है लक़ब, इसका ठीक उल्टा। देखिए, जब आप कोई अच्छा काम किए, आपके खूबी या फिर कमाली के बदले सरकार की तरफ से जो नाम दिया जाए उसे कहते हैं खिताब, और आपके खूबी या फिर कमाली के बदले अवाम यानी कि जनता की तरफ से जो नाम दिया जाए उसे कहते हैं लक़ब। जैसे कि बुलबुल हिंद, मुल्क तरन्नुम, बाबाए उर्दू, ये वगैरह वगैरह जो नाम अवाम यानी कि जनता की तरफ से दिया जाए किसी खूबी या फिर कमाली या फिर अच्छा काम करने के बदले, उसी नाम को, उस स्पेशल नाम को कहते हैं लक़ब। तो जो सरकार की तरफ से दिया जाए उसे खिताब, और जो नाम अवाम की तरफ से दिया जाए उसे लक़ब। और तखल्लुस किसे कहते हैं? शायर जो शेर व शायरी पढ़ते हैं, लिखते हैं, तो जो शायर लोग होते हैं वो अपने शेर व शायरी में एक स्पेशल नाम यूज़ करते हैं, अपना नाम यूज़ करते हैं, उसी नाम को कहते हैं हम लोग तखल्लुस। जैसे कि मिर्ज़ा गालिब है जो कि मोस्ट फेमस, मतलब आप बोल सकते हैं शेर व शायरी में मिर्ज़ा गालिब का नाम ना लिया जाए तो शायरी ही अधूरी है। तो मिर्ज़ा गालिब जो है ना, अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में कौन सा तखल्लुस, कौन सा नाम यूज़ करते थे? तो गालिब, जिससे पता चलता था कि ये मिर्ज़ा गालिब की शायरी है। तो गालिब हो गया ये तखल्लुस, मतलब शेर व शायरी के लास्ट लाइन में शायर जो नाम यूज़ करता है उसी नाम को कहते हैं तखल्लुस। मिर्ज़ा गालिब का तखल्लुस क्या है? गालिब। मीर बाबर अली अनीस का तखल्लुस है अनीस। हाली, मिर्ज़ा अल्ताफ़ हुसैन हाली का तखल्लुस है हाली। तो वगैरह वगैरह ढेर सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं, लेकिन मैं तीन ही एग्जाम्पल लिखी हूँ। आगे बढ़ते हैं, कुनियत किसे कहते हैं? वह नाम, वह ख़ास नाम जो अपने माँ बाप या फिर किसी दूसरे इंसान से ताल्लुक़ के वजह से रखा जाए, संबंध के वजह से रखा जाए, उसे कहते हैं कुनियत। जैसे कि इब्न मरियम, ईसा अलैहिस्सलाम को कहा जाता है इब्न मरियम। इब्न मरियम का मतलब मरियम का बेटा, इब्न मरियम यानी कि सन ऑफ, सन ऑफ मरियम, ठीक है। तो ईसा अलैहिस्सलाम को इब्न मरियम कहा जाता है, यानी कि मरियम का बेटा, यानी कि इब्न मरियम ये जो नाम है ये उनके वालिदीन के नाम से ताल्लुक़ रखता है, इसीलिए मतलब वह नाम जो वालिदीन यानी कि माता पिता या फिर किसी दूसरे के ताल्लुक़ की वजह से रखा जाए उसी को कहते हैं हम लोग कुनियत। अबुल कासिम वगैरह ये सब क्या है? कुनियत है। तो इस तरह आप लोग एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, उर्फ़। उर्फ़ तो आप लोग जानते हैं, असल नाम के बदले बचपन में लोग प्यार से या फिर आप बोल सकते हैं दुश्मनी से पुकारते हैं, उसी नाम को कहते हैं उर्फ़। जैसे कि बुद्धू, जुमराती, मंगलू, खैराती, पप्पू वगैरह वगैरह। आप लोगों का भी कुछ अलग से नाम होगा, आप लोगों का रियल नाम अलग है, लेकिन आप लोगों को भी लोग प्यार से या फिर बोल सकते हैं जलन से, दुश्मनी से कोई ना कोई एक नाम बचपन से पुकारते आ रहे होंगे, उस नाम को क्या कहते हैं? उर्फ़। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इसमें हालिया। ये तो नाम से ही क्लियर है, जो इस्म की हालत बताए उसे कहते हैं इसमें हालिया। जैसे कि नसीम हंसते हुए आया, हंसता हुआ आया, नसीम हंसता हुआ आया, इसमें नसीम का हालत बताया जा रहा है कि नसीम क्या करता हुआ आया, तो हंसता हुआ आया, तो इसमें हंसता हुआ क्या हो जाएगा, इसमें हालिया हो जाएगा। वसीम ने कामरान को पढ़ते हुए देखा, तो क्या करते हुए देखा, तो पढ़ते हुए, तो पढ़ते हुए हो जाएगा इसमें हालिया। इसमें क्या बताया जा रहा है, हालत बताया जा रहा है, नसीम का हालत बताया जा रहा है कि नसीम क्या करते हुए आया, तो हंसते हुए आया, तो हंसता हुआ क्या हो जाएगा इसमें हालिया। वसीम ने कामरान को पढ़ते हुए देखा, कामरान को क्या करते हुए देखा, किस हालत में देखा, तो पढ़ते हुए, तो पढ़ते हुए हो जाएगा आप लोग का इसमें हालिया वगैरह वगैरह। ये इसके ढेर सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं, लेकिन मैं दो ही लिखी हूँ। आगे बढ़ते हैं, लास्ट टॉपिक है फेल नहीं किसे कहते हैं। वैसा फेल यानी कि वैसा क्रिया, वैसा काम जिससे नहीं करने का, मतलब जिसे रोक नहीं करने का हुक्म दिया जाए कि ये तुम मत करो, तुम वहाँ मत जाओ, ये ना करो, मतलब फेल नहीं। नहीं से पता क्या चल रहा है कि नहीं, यानी कि जिस काम को करने से रोका जाए, नहीं करने दिया जाए, उसे कहते हैं फेल नहीं। जैसे कि वहाँ मत जाओ, तुम मत आओ, हामिद पटना से नहीं आया वगैरह वगैरह, जिस काम को नहीं करने दिया जाए, मनाही हो, उसे कहते हैं फेल नहीं। तो I think आप लोगों को यहाँ तक समझ में आ गया। ये लास्ट टॉपिक था और यहीं पर होता है आप लोगों का urdu grammar का ऑल टॉपिक कंप्लीट, जो कि आप लोगों के बोर्ड एग्जाम में हर साल पूछा जाता है। उन सभी टॉपिक को मैं कवर कराई हूँ, वन बाय वन करके नहीं कराई, जो इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, जो कि जिस टॉपिक से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है उन्हीं टॉपिक को मैं कवर कराई हूँ। I think आप लोग को हर एक चीज़ समझ में आ गया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया, हर एक टॉपिक हर एक चीज़ समझ में आया तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हाँ समझ में आ गया है। यहाँ तक अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो फटाफट लाइक करें और शेयर करें जितना ज़्यादा हो सके, चारों तरफ शेयर कर दें। उसके बाद से अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटे को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।